गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आगे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आपके जो एग्ज़ाम है एस ए वन वो पोस्टपोन हो गए हैं, वो दिवाली के बाद होंगे। तो हमने दो दिन जो है वो आगे वाला पढ़ना है, एक दिन रिवीजन करना है ताकि आप लोग पीछे वाला भी भूल ना जाए, क्योंकि एकदम से फिर एग्ज़ाम शुरू हो जाएँगे दिवाली के बाद। तो एक दिन रिवीजन करेंगे, बाकी दो दिन हम लोग जो है वो आगे पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो आगे हम लोग पढ़ रहे थे एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन, टेंथ चैप्टर पढ़ रहे हैं मेजरमेंट ऑफ लेंथ्स। ठीक है, इसमें हम लोग पढ़ चुके हैं फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन, आज हम पढ़ेंगे थर्ड क्वेश्चन। ठीक है, तो इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले एक किलोमीटर की। तो एक किलोमीटर में सबको पता है कि वन थाउजेंड मीटर होते हैं, वन थाउजेंड मीटर होते हैं। ठीक है, एक मीटर, एक किलोमीटर में वन थाउजेंड मीटर होते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। और एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, वो आपको पता होना चाहिए। और एक सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर होते हैं, वो भी आपको पता हो। टेन मिलीमीटर, मिलीमीटर सबसे छोटा और किलोमीटर यहाँ पे सबसे बड़ा यूनिट हो गया। ठीक है, तो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन में हमने convert into centimetre, convert into metre में जो आपको कन्वर्ट किया था उनको। आज हम करेंगे convert into metre and centimetre, मतलब कि सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करना है। सेंटीमीटर बेस्ट छोटा होता है तो छोटे से बड़ा कैसे चेंज करना है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा टफ क्वेश्चन है, कोई टफ क्वेश्चन नहीं है। इसने बोला कि convert into metres and centimetre, तो मीटर एंड सेंटीमीटर में चेंज करना है। सबसे पहले टू हंड्रेड सेंटीमीटर देखिए, देखिए पहले इसको ऐसे ही चेक करिए कि टू हंड्रेड सेंटीमीटर में कितने मीटर हो सकते हैं। आपको पता है कि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, एक मीटर में कितने हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो वो रहे टू हंड्रेड सेंटीमीटर, तो दो मीटर में टू हंड्रेड सेंटीमीटर हो जाएगा, सिंपल है। लेकिन आपने चेक कैसे करना है, ठीक है, चेक आपने कैसे करना है, तो यहाँ पे मैं फर्स्ट, सेकंड और लास्ट क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ। बाकी जो क्वेश्चन बचे, बाकी तीन क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस है, तीन क्वेश्चन आपने होमवर्क के लिए आपने अच्छे से उनको घर में सॉल्व करना है। ठीक है, तो एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन का convert into metre and centimetre, first question है ए टू हंड्रेड सेंटीमीटर। तो टू हंड्रेड सेंटीमीटर को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, सबसे पहले तो इसको ब्रेक करना है, we can write it as, हम लोग इसको जो है कैसे लिख सकता हूँ मैं, टू हंड्रेड को टू मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड लिख सकता हूँ। देखिए हंड्रेड में ही इसको मैंने क्यों लिखा, ठीक है, वैसे प्लस में लिखना था, लेकिन यहाँ पे टू मल्टीप्लाई हंड्रेड मतलब कि टू हंड्रेड ऐसे भी मैं लिख सकता हूँ इसको। ठीक है, टू मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो हंड्रेड में ही क्यों, क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, क्योंकि हमने सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करना है तो हंड्रेड भी आना चाहिए बीच में। ठीक है, हंड्रेड भी आना चाहिए, हंड्रेड का मल्टीपल आना चाहिए। ध्यान रहिए, ध्यान रखिए हंड्रेड के मल्टीपल्स में आपने इसको तोड़ना है, क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, तो हंड्रेड के कोई भी नंबर आ जाए हंड्रेड के ही मल्टीपल्स में आपने तोड़ना है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ two, two multiply hundred, two hundred होता है, टू मल्टीप्लाई हंड्रेड हो गया, इसका मतलब हो गया कि हंड्रेड कितने हैं, टू, टू टाइम्स है हंड्रेड, तो हंड्रेड प्लस हंड्रेड लिख दिया मैंने, दो, दो बार लिख दिया हंड्रेड प्लस हंड्रेड। ठीक है, बीच में प्लस लगा लिया, मल्टीप्लाई की ज़रूरत नहीं है मुझे। ठीक है, तो वी नो एक मीटर हंड्रेड सेंटीमीटर। तो हर यहाँ पे हंड्रेड, यहाँ पे देखिए ध्यान से कि यहाँ पे हंड्रेड सेंटीमीटर है, यहाँ पर भी हंड्रेड सेंटीमीटर है। तो हंड्रेड सेंटीमीटर में एक मीटर, एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, यहाँ पर भी एक मीटर, तो यहाँ पे एक मीटर और यहाँ पर भी एक मीटर, एक और एक कितने हो गए, दो मीटर। तो हमने जो है इसको चेंज कर दिया किसमें, मीटर में चेंज कर दिया। यहाँ पे सेंटीमीटर में नहीं बचा कुछ भी, अगले क्वेश्चन में सेंटीमीटर में बचेगा कुछ ना कुछ। तो देख देखिए ध्यान से, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सेवन फिफ्टी सेंटीमीटर, मैंने बोला हंड्रेड के मल्टीपल में ही तोड़ना है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ सेवन हंड्रेड प्लस फिफ्टी लिख सकता हूँ। ठीक है, सेवन हंड्रेड जो है वो हंड्रेड का मल्टीपल है, हंड्रेड टू जा टू हंड्रेड थ्री जा, ठीक है, थ्री हंड्रेड फोर जा कितना होता है, फोर हंड्रेड, फाइव जा कितना होता है, फाइव हंड्रेड, तो वैसे ही सेवन जा कितना होता है, सेवन हंड्रेड, तो हंड्रेड का ही एक मल्टीपल है सेवन हंड्रेड, तो सेवन हंड्रेड प्लस फिफ्टी। अब देखिए एक मीटर में सौ centimetre, hundred centimetre, two metre में two hundred centimetre, seven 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 metre में सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर। तो यहाँ पे सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर है, यहाँ पे लिख दिया मैंने सेवन मीटर, क्योंकि सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर जो है वो सेवन मीटर के बराबर होता है। ठीक है, आप अगर रफ वर्क में साथ में लिखना चाहते हैं सेवन मल्टीप्लाई हंड्रेड तो ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, फिफ्टी सेंटीमीटर है, इसको मैं नहीं तोड़ सकता क्योंकि हंड्रेड से कम है। वैसे मैं पॉइंट में ले जा सकता हूँ, लेकिन पॉइंट में हमने इसको डिफ़िकल्ट नहीं बनाना है। हमने सेंटीमीटर, क्योंकि इसने क्वेश्चन में बोला था कि सेंटीमीटर और मीटर में चेंज करिए, अगर सेंटीमीटर में बचता है कुछ तो सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो फिफ्टी सेंटीमीटर है, जो हंड्रेड से छोटा है तो इसको तोड़ने की जरूरत नहीं है। सेवन मीटर और फिफ्टी सेंटीमीटर हम लोग फिर प्लस हटा देंगे, हमारा आंसर ए आ चुका है। लास्ट देखिए, लास्ट भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो ninety ninety nine thousand ninety centimetre है, आपने फिर से इसको हंड्रेड के मल्टीपल में तोड़ना है। अगर मैं इसको ऐसे पढ़ूँ नाइन थाउजेंड नाइन्टी, तो मैं इसे इसको ऐसे पढ़ूँगा नाइन थाउजेंड प्लस नाइन्टी, ऐसे मैं लिख सकता हूँ। अगर मैं इसको ऐसे पढ़ना स्टार्ट करूँ कि नाइन्टी हंड्रेड प्लस नाइन्टी, तो ऐसे भी चल पड़ेगा। मतलब कि हंड्रेड के मल्टीपल में थोड़ा नाइन्टी हंड्रेड बन रहा है, नाइन्टी हंड्रेड बना है, नाइन्टी हंड्रेड प्लस नाइन्टी, ठीक है, नाइन्टी हंड्रेड में नाइन्टी, नाइन्टी हंड्रेड सेंटीमीटर में नाइन्टी मीटर होंगे, सिंपल है। एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, तो नाइन्टी मीटर में नाइन्टी हंड्रेड सेंटीमीटर, तो नाइन्टी हंड्रेड का बन गया नाइन्टी मीटर। ठीक है, तो प्लस नाइन्टी मीटर, क्योंकि हंड्रेड से छोटा है तो उसको ऐसे रहने दीजिए, ninety metre ninety centimetre, simple. ठीक है, बीच वाले तीन क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस के लिए, तो जल्दी उनको भी सॉल्व करें। ठीक है, अगर नहीं आएंगे तो आपकी शायद लाइव क्लास भी होगी, लाइव क्लास आपकी सैटरडे को होगी, तो सैटरडे को आप नोट्स में साइड में लिखते रहो वर्क कि हमने जो वो हमें ये समझ नहीं आया तो हम लोग सैटरडे को पूछेंगे। तो आज भी आप मैसेज कर सकते हैं कि हमें समझ नहीं आया या समझ आ चुका है, तो होमवर्क अच्छे से करिए। तीन क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस के लिए, उनको भी साथ में करिए और होमवर्क ज़रूर भेजें, सभी भेजें, पढ़ते रहिए। Thank you.